Hey guys, चलिए review करते हैं Brewmaster Coffee Maker from the brand Pigeon So, ये जो है मुझे मेरे company से मिला है as Diwali gift So, let's see the parts पहले तो एक filter मिला है उसके बाद नीचे और एक funnel type मिला है ये सारा ही plastic का बना हुआ है अभी फिलाल में एक flashlight on करी हूँ so that आपको एक अच्छा सा view मिले ये section में हमें पानी डालना है मैं वही बोल रही हूँ और यहाँ पे आपको पानी का level दिखाए देगा ये जो kettle है ये पूरा का पूरा glass से है and बहुत ही delicate है तो आपको बहुत संबाल के रखना पड़ेगा उसके बाद हमें एक measuring चोटा सा spoon मिला है यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो kettle है वो बहुत ही अच्छे से दो लिया है and मुझे 2 cup coffee बनानी है तो मैंने 2 cup के measurement के हिसाब से लिये और जहाँ पे पानी डालना है वहाँ पे मैं यहाँ पे 2 cup पानी डाल दिया है यहाँ देखिए measurement में भी दिखा रहा है कि पानी 2 तक फुल है उसके बाद हम लेंगे coffee powder यहाँ पे हम instant coffee यूज नहीं कर रहे है यह है filter coffee powder यह instant coffee से बिल्कुल different होता है and बजार में आसानी से मिल जाता है तो मैं 2 cup coffee बनाने के लिए I am going to take 1.5 teaspoon of coffee powder तो यह जैसे कि आप देख रहे हो इस filter के अंदर डालना है and हम फिर से और थोड़ा सा डाल देंगे अगर आपको coffee strong चाहिए तो आप और थोड़ा भी डाल सकते है तो चलिए lid बन कर देते है and हम switch on कर देते है power make sure कि यह power भी on हो and थोड़ी देर के बाद machine start हो जाता है and एक आवाज आने लगती है like आपकी coffee brew हो रही है and drop by drop आपकी brewed coffee इस kettle में collect होती जाती है as you can see so जैसे ही यह सारा coffee collect हो जाएगा automatically यह machine बंद हो जाएगी and उसके बाद आपको switch off करना है यह दो जो खड़े दिख रहे हैं आपको इससे उसका सारा ही steam निकल जाएगा so हमारी coffee बंद चुकी है and हमने switch off कर लिया है यह रही हमारी गर्मा गरम brewed filter coffee and यह देखे यह ऐसा कुछ दिखता है यह इसको आप आपकोस फेक के आप इसको दो सकते है now let's serve our coffee usually black coffee इतना नहीं पसंद मुझे तो इसके अंदर मैं थोड़ा सा दूट डालने वाली हूँ but look at this coffee guys this looks so good and it's brewed to perfection so looking very very good चलिए इसमें से अब थोड़ा सा हम दूट डालते है थोड़ा सा शकर डालते है and इसको मैंने आइक्या से यह coffee stirrer लिया था ताकि जाग वाली coffee बने and बहुत ही बड़िया coffee बनी है so let's take it to my husband and see his reaction so how's the coffee nice genuinely बोलना it's nice it's nice and how's the strong शकर तुड़ा जादा है हमें तुड़ा जादा डाल लिया but is the coffee strong enough अब चलिए बात करते है about my review about this coffee maker so the build quality is not very good nor it is very bad ठीक है like price point of view से ठीक है यह Amazon Flipkart सब जगा मिल रहा है but filter coffee बहुत ही बैतरीन तरीके से brew करता है so it's a thumbs up from my side and काफी छोटा है तो easily एक कोने में आराम से फिट हो जाता है I'm going to leave the links below if you guys want to purchase it so bye bye for now